हेलो फ्रेंड्स स्वागत है एक नए वीडियो में दोस्तों यह वीडियो एक ब्लाग वीडियो है इस समय मैं महाराष्ट में हूँ और नागपुर इलाके में मैं अपने लॉज फादरिला के घर पे आया हूँ फिरहाल अभी मेरे ब्रदरिला यहाँ पर हैं पूलिस में हैं और मैं इस वीडियों में आपको नापपूर की कुछ चीजें नापपूर की कुछ वीडियो दिखाऊंगा और नापपूर के अलावा मैं मुंबई का भी टूर आपको दिखाऊंगा दोस्तो मैं जिस बिविल्डिंग में हूँ इस समय वह एक safra अपार्टमेंट है जो की पुलिस विभाग के कर्मचारियों को दिया गया हो रही है अपार्टमेंट की इस समय साथवी मंजिल पर मैं हूँ आप देख रहे हैं नाकपुर सहर का नजारा मैं काफी उचाई पर इस समय साथवी मंजिल पर आप देख रहे हैं नाकपुर का एक पंच पावली एरिया है और यहां पर आप देखेंगे कि एक बहतरीन घनी आबादी यहां पर बसी हुई है आप नाखपुर का मैक्समम अरीय आप यह पर देख सकते हैं और मैं इसके बाद आपको नागपूर की इस बिल्डिंग में महरा है रहा हूं इस बिल्डिंग का भी फोटो दिखाऊंगा और भी पुछ चीज़े आपको दिखाऊंगा देख रहे हैं एक बहतीरी खुपसूरत और सांद शहर नागपूर महाराष्ट का दोस्तों इस सब्स इस बिल्डिंग की इस अपार्टमेंट की साथवी मंजिल पर है अतलब की टॉफ फ्लोर पर है अब आए इससे नीचे कैसे उतरते हैं और इसमें क्या क्या सुब्धा इसके बारें पतक करते हैं यह साथवी मंजिल है यहां पर दो रास्ते हैं आप शीरियों से भी जा सकते है जो भी आपको सुटेबल लगे आप उस पर वैसे मुझे जाना है तो मैं लिफ्ट करता हूँ यहां पर जो भी लिफ्ट खाली होगी वह खुल जाएगी अभी कि मुझे ग्राउंड फ्लोर पर जाना है आप यह देखिए यह लिफ्ट काली थी जिस खुल गई के ओर मैं अब आपको दिखाऊंगा यहां पर की मेरे जो got की क्या दो मुझे रूट पर हैं थेने फोर्थ फ्लोर यहां पर उपिस्त किया मैं लेज only 4 पर जाकर रूप जाएगी और हम देखेंगे कि फॉर्थ प्लोट पे मेरा मिलाच फेमली है जैसे आप देखेंगे फॉर्थ प्लोट पे कि मेरी ला च यह ह्लाव फेंमली आप ही मेरी साह स्व आंपशी मां मैंने पर इस ने अयाइए वह मैरे सुपूत्र और एक लोग अभी सो रहे हैं आप अभी सोगे कितना देर सोगे यह मेरी सरहाज इनको तो आप जानती होंगे कई बार मिल चुके हैं से और यह मेरा साला नंबर दो जो की बहुत जल्द रेल्वे में सेलेक्शन होने वाला है और यह मेरी साली शाचु मा तुन्हें मेरी कदर न जानी ठीक है और यह मेरी ब्यूटिफुल नमस्कार और अभी देखो यह दो बच्चे में देखो सो रहे हैं अभी है कुशी घटा कितने बज़े उठोगी शुशी कितने बज़े उठोगी च्छोंब स्रेया कितने बचे उठोगी चलो अभी सोजा थोड़ी तरह सोड़ें देखू देखेंगे यह नौ बजने वाले हैं लेकिन यह चुकि रूरल एरिया तो है नहीं यह एक प्रकार से सीटी एरिया है तो यहां पर आप देखेंगे इसी प्रकार की लाइफ इस्टैल होती है और यह देखिए यहां पर यह बाहर का नजारा आप देख सकते हैं अब मैं आपको बाहर से इसका लूप दिखाता हूं नागपूर सहर में एक बहतरीन सांती रहती है नागपूर सहर एक सांत सहर है महराष्ट का आप देख रहे हैं चारों तरफ बहुत घनी आबादी यहां पर है और कहा जाए तो यहां पर एक प्रकार से यह सेंटर है पूरे हिंडिया का यह जो अपार्टमेंट आप देख रहे हैं यह एक ही पुलिस कौर्टर का है और इस पुलिस कौर्टर में 196 फेमिली रहती है आप देख रहे हैं एक यहां पर है और एक यहां पर और एक जिस पर हम रहते हैं यह चारों तरफ का नजारा है यहा यहां पर देखिए इस तरीके से यिक्सा पर भी दुकाने लगती है है लोग आते हैं और इस तरफ बना जा रहा है यह बड़ी बड़ी бिल्डंग आप देख रहे हैं यह एक अपार्टमेंट है तो दोस्तो फाइडली आपको यह वीडियो अच्छा लगेगा चलिए आप चलते हैं हम अपने साशुमा के घर थोड़ी देर बाहर गये थे घुमने देखिए दोनों में से कौन से लिफ्ट खुलती है मुझे उपर जाना है कि यहीं खुलेगा मेरे खाल से यह वाला अगया है अब चलते हैं फॉर्थ फ्लोर पे पहुंच रहे हैं और आप देखेंगे कि मैं अपने साशुराल का पूरा मज़ा ले रहे हैं यहां का फैन भियान कर सकते हैं अब यह फैन भियान होगा खुद घर में फिलाल फैन को बन कर देते हैं लाइट की यहां पर और यह गेट खुला और मैं यह पहुंच गया देखिए यहां पर सभी लोग हैं ठीक है अब इस ब्लाग वीडियोग अच्छा लगए आप चैनल को हमाई जरूर सब्सक्राइब फिलाल दोस्तों यहां पर देखी बरसाथ हो रही है और हम लोग बरसाथ का अनंद ले रहे हैं